अपन टॉपिक स्टार्ट करते हैं permanent income hypothesis, जो कि consumption function की मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी है। और वीडियो के एंड में अपन जो भी एमसीक्यू प्रीवियस एग्जाम में आ चुके हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। नाउ अपन स्टार्ट करते हैं permanent income hypothesis क्या होती है। तो उससे पहले हमें ये भी पता होना चाहिए कि ये जो permanent income hypothesis है, इसका व्यूज़ जो मिल्टन फ्रीडमैन ने दिया था वो क्यों दिया था, उसका रीज़न क्या था। तो उससे पहले हमें ये बात करनी होगी कि केन्स का क्या व्यूज़ था और कुजनेट का, का क्या व्यूज़ था। मैंने केन्स के व्यूज़ के ऊपर पूरी दो तीन वीडियो बना दी है, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक गिवन है, वहाँ से आप डीपली कर लेना। बट यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस करना ज़रूरी है permanent income को डिस्क्राइब करने के लिए। तो जो permanent income hypothesis है वो थ्योरी दी किसने थी, वो मिल्टन फ्रीडमैन ने दी थी, ठीक है, मिल्टन फ्रीडमैन ने दी थी। तो इससे पहले हुआ क्या था, केन्स की बात कर लेते हैं। केन्स का जो अपना empirical डाटा उसने जो भी लिया था, क्रॉस सेक्शनल डाटा लिया था, जैसे फैमिली का लिया था, और अपने अनुभव के आधार पर उसने ये बताया था कि जो फैमिली की कंजम्पशन है वो non-proportional होती है। non-proportional का मतलब क्या हो गया कि जैसे इनकम इंक्रीज होगी कंजम्पशन भी इंक्रीज होगी ना, इनकम इंक्रीज होने पे कंजम्पशन भी इंक्रीज होगी, बट उतनी नहीं होगी जितनी कि इनकम इंक्रीज हो रही है। मतलब कि उसका डाटा क्या था, non-proportional था। तो जो consumption function बनता है वो क्या बना था, वो सी इज इक्वल टू क्या बना था, A plus B Y. A A जो था वो कांस्टेंट है और ए की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होती है। बी का मतलब मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। और इस सिचुएशन में होता क्या है, केन्स के अकॉर्डिंग जो ए पी सी होती है वो ग्रेटर देन होती है एम पी सी से ग्रेटर होती है, ये वाला रिलेशन होता है अकॉर्डिंग टू केन्स। उसके बाद क्या हुआ, और ये था शॉर्ट नियम। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कुजनेट्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो कुजनेट्स ने 1869 से लेकर 1938 तक अपना डाटा लिया और उसने ये एनालाइज किया कि जो भी consumption function है वो A A P C is equal to M P C नहीं होती कंजम्पशन, ठीक है, sorry A P C greater than M P C नहीं होती। long run में जाके क्या होता है, दोनों बराबर हो जाते हैं, जो कंजम्पशन है वो बराबर हो जाती है। तो जो कुजनेट्स था उसने अपना कॉन्क्लूजन क्या निकाला, जो consumption function है वो proportional होता है और जो consumption function होता है वो इस तरह से बनता है C is equal to B Y. और long run जो consumption function है उसमें क्या होता है, जो ए पी सी है वो एम पी सी के बराबर हो जाती है, मतलब जितनी उन्होंने कंजम्पशन करनी है, और जो एम पी सी है वो ऑलमोस्टली 0.9 के बराबर हो जाती है और दोनों बराबर चलती रहती है। तो इन दोनों में कन्फ्लिक्ट था, मतलब एक पजल था, इसे पजल बोलते हैं। जो केन्स का व्यूज़ था और जो कुजनेट्स का व्यूज़ था, उन दोनों में जो कन्फ्लिक्ट था उसे क्या बोला जाता है, उसे बोला जाता है पजल, consumption पजल बोला जाता है, ठीक है। तो फिर इनको केन्स के बाद पोस्ट केंजियन आए और उन्होंने अपनी अपनी थ्योरी दी। जैसे मैंने Relative income hypothesis में काफ़ी कुछ डिस्क्राइब किया हुआ है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहाँ से रिलेटिव इनकम के बारे में आप रीड आउट कर सकते हो। तो Permanent income जो मिल्टन फ्रीडमैन ने दिया है, उसने अपनी book a theory of consumption function में इसके बारे में लिखा था कि जो पर्सन है उसकी जो कंजम्पशन है वो कंजम्पशन डिपेंड करती है Permanent income के ऊपर, ठीक है। जो केन्स का व्यूज था कि करंट इनकम के ऊपर डिपेंड करेगी जो भी उसकी कंजम्पशन है, बट मिल्टन फ्रीडमैन ने बोला कि करंट इनकम तो अप डाउन होती रहती है, करंट इनकम के बजाय जो कंज्यूमर की कंजम्पशन है वो किस पे डिपेंड करती है, Permanent income के ऊपर। तो जो Permanent income है, अब Permanent income भी कुछ फैक्टर से प्रभावित हो होती रहती है, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे इसके बाद। कहते जो कुजनेट्स का व्यूज हमने डिस्क्राइब किया, empirical evidence suggest that long run में क्या होता है, MPC become equal to APC and their value is zero point nine. तो ये था कुजनेट्स का व्यूज। कुजनेट्स ने बोला कि जो डाटा है, जो consumption function है, जो उनमें रिलेशन है वो क्या होता है, proportional होता है, और जो consumption function बनेगा C is equal to A Y, और जो ए पी सी है वो एम पी सी के बराबर होगी, ठीक है। और जो केन्स का व्यूज था वो क्रॉस सेक्शनल डाटा जैसे फैमिली का लिया था उसके ऊपर डिपेंड था, और उसने व्यूज निकाला कि non-proportional है, और उसका जो consumption function बनेगा वो बनेगा C is equal to A plus B Y. और जो केन्स के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो जो सी टी है, जो कंजम्पशन है करंट लेवल की, वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, वाई टी मीन्स कि करंट इनकम के ऊपर। तो एमपीसी भी डिक्लाइन कर सकती है कुछ टाइम के बाद, ये केन्स का व्यूज़ था, ठीक है। एमपीसी कांस्टेंट रहती है बट एक स्टेज के बाद क्या होगा, एमपीसी भी डिक्लाइन करेगी और वो थोड़ी कर्वी भी बन सकती है, ये केन्स का व्यूज़ था, ठीक है। तो <clears throat> उसके बाद बात कर लेते हैं कुजनेट्स consumption function क्या होगा long run में APC is equal to MPC. तो ये था कुजनेट्स का जो consumption function था। तो इसमें जो एपीसी है वो मोस्टली किसके बराबर रहती है, वो रहती है 0.9 के बराबर। एमपीसी और एपीसी बराबर होगा तो वो दोनों किसके बराबर होंगे, 0.9 के बराबर। और consumption function क्या बनेगा, C is equal to B Y, और ये जो है जीरो से स्टार्ट होगी, मतलब जैसे जैसे इनकम इंक्रीज होगी कंजम्पशन भी इंक्रीज होगी, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं Keynesian consumption function depend on cross sectional data, जो कि हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस कर लिया था कि जो केन्स का व्यूज़ था, जो अनुभव था, उसने क्रॉस सेक्शनल डाटा एनालाइज किया था, फैमिली का लिया था, और उसने अपना कंक्लूजन निकाला था कि जो consumption function है वो non-proportional होता है। तो Keynes consumption function is linear and non-proportional. तो इसमें consumption function क्या बनेगा, C is equal to A plus B Y, और जो ए पी सी है वो ग्रेटर देन होगी एम पी सी से, और जो करंट कंजम्पशन है वो करंट इनकम के ऊपर डिपेंड करती है according to Keynes. Some time Keynes consumption function is after some time non linear, ठीक है, कुछ टाइम के बाद हम लीनियर तो होता है बट एक स्टेज के बाद क्या होगा, कर्वी भी बन सकता है क्योंकि एमपीसी डिक्लाइन करती है। केंजियन फंक्शन क्या है, स्टेबल फंक्शन है ऑफ रियल इनकम के ऊपर, तो ये इंपॉर्टेंट है, नोट करने वाली बात है। जो केंजियन consumption function क्या है, स्टेबल फंक्शन है, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं मेनली जो आज की जो थ्योरी, थ्योरी है permanent income hypothesis क्या होती है, जो कि मिल्टन फ्रीडमैन ने दी थी। According to him current income is no determinant of consumption expenditure. कि अकॉर्डिंग टू फ्रीडमैन क्या था, करंट इनकम के ऊपर कंजम्पशन डिपेंड नहीं करती, consumption of a person depend on permanent income only, सिर्फ permanent income के ऊपर ही डिपेंड करती है। The relationship between consumption and income is proportional. According to Friedman क्या था, जो कंजम्पशन और इनकम है दोनों में रिलेशन क्या होगा, proportional, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से भी, अ, आता ही आता है कि फ्रीडमैन के अकॉर्डिंग consumption function क्या होता है, रिलेशन क्या होता है, तो एक यहाँ से भी नोट करने वाली बात है। और ये वाला क्वेश्चन मतलब है इंपॉर्टेंट है theory, consumption of person depend upon permanent income only, the relationship between consumption and income is proportional. तो जो इनकम है वो किसका फंक्शन हो गया, Y is equal to Y P plus Y T, मतलब permanent income जो है, परमानेंट कंजम्पशन है वो permanent income का फंक्शन है। और जो इनकम है वो दो पार्ट होते हैं इसमें, income is equal to Y P plus Y T, permanent income और ट्रांजिटरी इनकम, मतलब जो इनकम है दो, दो भागों का पार्ट है। बट जो कंजम्पशन है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, वाई पी के ऊपर, मतलब कि permanent income के ऊपर डिपेंड करती है। कंजम्पशन जो है, कंजम्पशन के भी दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से, C P plus C T, जो है permanent consumption plus transitory consumption, मतलब कि थोड़े टाइम के लिए हमारी कंजम्पशन इन्फ्लुएंस हो सकती है, प्रभावित हो सकती है हमारी जो भी अप डाउन इनकम होती रहती है उसके अकॉर्डिंग, बट जो हमारी कंजम्पशन है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, permanent income के ऊपर। But over C P is equal to the K is Y P, मतलब जो हमारी कंजम्पशन है, परमानेंट कंजम्पशन है, वो किसका पार्ट है, वाई पी। वाई पी का मतलब क्या हो गया, permanent income. और जो ये के लिखा हुआ है, के का मतलब क्या होता है, A P C, average propensity to consume. और जो एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है वो तीन फैक्ट, तीन फैक्टर ऐसे हैं जिनसे प्रभावित होती है शॉर्ट टाइम में, जो कि आप आगे डिस्कस करते हैं कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जिससे हमारी जो ए पी सी है वो शॉर्ट टाइम में प्रभावित होती है। Some factor of permanent income those influence the consumption, मतलब कि कुछ फैक्टर्स हैं जो हमारी permanent income को प्रभावित करते हैं, जो कि कंजम्पशन को भी प्रभावित करते हैं permanent income के अकॉर्डिंग। लाइक जैसे कि रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात कर लेते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट प्रभावित करेगा। रेशो ऑफ नॉन ह्यूमन जिसमें फिजिकल एसेट्स आ जाएंगे, and capital to labour, human capital. इस, इसका मतलब क्या हुआ ह्यूमन कैपिटल का, देखो जो भी पर्सन है वो उसके पास जितनी भी वेल्थ है, जितना भी उसका बिजनेस है, वो ह्यूमंस लगाएगा, काम पे लेबर्स लगाएगा और उससे भी उसे वेल्थ आने की काफ़ी संभावना है कि वहाँ से भी उसकी वेल्थ आती रहती है। नॉन ह्यूमन जैसे फिजिकल उसके पास एसेट्स हैं, कैपिटल्स हैं, उससे भी उस, उसको अर्निंग होती रहती है, तो ये भी उसकी कंजम्पशन को प्रभावित करते हैं, एपीसी को प्रभावित करेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी प्रभावित करेगा। Men's preference for present consumption over the future consumption, जो उसकी फ्यूचर में कंजम्पशन, उसकी प्रेजेंट कंजम्पशन में ओवर फ्यूचर कंजम्पशन जो होने वाली है वो भी उसे प्रभावित करेगी। तो ये जो मेनली तीन फैक्टर है जिसको आप डिनोट करते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट को हम लोग आई से डिनोट कर लेते हैं, और जो ह्यूमन और कैपिटल लेबर्स है उसे डब्ल्यू से डिनोट कर लेते हैं, और प्रेजेंट जो कंजम्पशन ओवर फ्यूचर के अकॉर्डिंग उसकी प्रभावित होती है वो उसे हम यू से डिनोट कर लेते हैं। तो ये उसके जो है कंजम्पशन को प्रभावित करेंगे। तो जो सी पी है वो किसके बराबर होगा, C P is equal to K Y P. K Y P, Y Y P का फंक्शन हो गया के, के का मतलब ए पी सी, और जो ए पी सी है वो किससे प्रभावित होगी, आई डब्ल्यू यू, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट का भी प्रभाव पड़ेगा, वेल्थ का भी प्रभाव पड़ेगा और यू का भी उसके ऊपर प्रभाव पड़ेगा। एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग हम बात कर लेते हैं, जैसे कि जो पर्सन है उसकी इनकम क्या है, जो पिछली इनकम है वो 200 है, उसकी इनकम मान के चलते हैं 200 है, ठीक है, और जो उसकी प्रेजेंट इनकम है वो कितनी है, 220। तो इसमें क्या है, उसकी जो पास्ट इनकम है 200 वो ज़्यादा है प्रेजेंट इनकम से। तो पर यहाँ पे ये बात सोचने वाली कि उसकी जो कंजम्पशन है वो किसके ऊपर डिपेंड करेगी, उसकी इनकम जो कंजम्पशन है वो 200 के ऊपर डिपेंड करेगी, क्योंकि यहाँ पे क्या है, जो उसकी पास्ट इनकम है वो कम है, प्रेजेंट इनकम ज़्यादा है। बट मैंने क्या कहा कि जो परमानेंट इनकम कंजम्पशन है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, परमानेंट इनकम के ऊपर। तो कंज्यूमर तब तक 220 के अकॉर्डिंग कंजम्पशन नहीं करेगा जब तक उसे ये फाइनली ना शो श्योर हो जाए कि जो ट्वेंटी रुपीज़ उसके एक्स्ट्रा हैं क्या वो परमानेंट है या नहीं है। जब तक उस लॉन्ग टाइम में जाके जब उसे पता चलेगा कि उसके ट्वेंटी रुपीज़ भी परमानेंट है टू हंड्रेड ट्वेंटी, फिर वो कंजम्पशन टू हंड्रेड ट्वेंटी के अकॉर्डिंग कर सकता है। अदरवाइज वो किसके अकॉर्डिंग कंजम्पशन करेगा, टू हंड्रेड, क्योंकि उसकी जो पास्ट इनकम मोस्टली जो चल रही है वो टू हंड्रेड है, सो वो टू हंड्रेड के अकॉर्डिंग ही कंजम्पशन करेगा, ना कि वो करंट इनकम टू हंड्रेड ट्वेंटी के अकॉर्डिंग करेगा। वो अपनी जो परमानेंट इनकम पास्ट इनकम है टू हंड्रेड उसके अकॉर्डिंग ही कंजम्पशन करेगा। तो इस केस में क्या होगा, consumption depend upon Y T minus one, मतलब पास्ट इनकम के ऊपर ही डिपेंड करती है। तो वाई टी इज, अगर फिर हम मान दूसरी सिचुएशन लेके चलते हैं कि अगर बराबर है उसकी पास्ट इनकम और उसकी प्रेजेंट इनकम बराबर है, फिर तो कोई फ़र्क ही नहीं है। फिर तो जो उसकी मान के चलिए टू हंड्रेड उसकी इनकम पहले थी, टू हंड्रेड अब है, तो उसके अकॉर्डिंग वो क्या करेगा, कंजम्पशन करेगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, सभी परमानेंट इनकम जो प्रेजेंट इनकम है उसकी और करंट इनकम है, पास्ट इनकम है, वो सब क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर मान के चलिए कि उसकी जो प्रेजेंट इनकम है वो ज़्यादा है पास्ट इनकम से, और देन क्या होगा, उसकी जो प्रेजेंट इनकम है वो भी कम होगी, ठीक है। उस यहाँ पे हमने एग्जांपल से किया था। देखिए अगर हम मान के चलते हैं, यहाँ पे हम लोग सिचुएशन लेके चलते हैं कि उसकी जो प्रेजेंट इनकम है वो ग्रेटर है पास्ट इनकम से, ठीक है, पास्ट इनकम से ज़्यादा है, मान के चलिए 220 उसकी प्रेजेंट इनकम ग्रेटर है पास्ट इनकम से। इसका मतलब क्या हुआ, जो उसकी प्रेजेंट इनकम है वो कम है ना, उसकी प्रेजेंट इनकम कम है 220 से, तो उसका जो कंजम्पशन है वो इसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। देन हम नेक्स्ट केस लेके चलते हैं कि मान के चलिए उसकी जो प्रेजेंट इनकम है वो कम है और पास्ट इनकम ज़्यादा है, मतलब उसकी प्रेजेंट इनकम ज़्यादा है। मतलब कहने का कि अगर हम मान के चलते हैं पास्ट इनकम जो है उसकी फोर है, फोर हंड्रेड है, ठीक है, और जो प्रेजेंट इनकम है वो कम है उसकी थ्री फिफ्टी लेके चलते हैं उसे, तो उसकी जो वो कंजम्पशन करेगा जो उसकी permanent income है, और permanent income कौन सी है, जो उसकी प्रेजेंट टाइम में चल रही, जो उसके पास्ट टाइम में चल रही थी उसकी 400 चल रही थी, तो मीन्स उसकी जो प्रेजेंट टाइम में इनकम है, permanent income कितनी है, 4, तो उसकी permanent income ग्रेटर होगी प्रेजेंट इनकम से, 350 से ज़्यादा ही होगी, क्योंकि जो उसकी पास्ट इनकम परमानेंट चल रही है वो उस कंज्यूमर सिर्फ और सिर्फ उसी के अकॉर्डिंग ही कंजम्पशन करेगा, ठीक है। उसके बाद हम लेके चलते हैं डायग्राम के ऊपर, आगे करेंगे। According to permanent income consumption in long run APC constant, permanent income के अकॉर्डिंग क्या होगी, जो एपीसी है वो कांस्टेंट होगी, but in the short run APC decrease with increase in income. हाँ, short run, रन में हो सकता है डिक्रीज हो जाए, बट लॉन्ग, long run में क्या होगा, एपीसी कांस्टेंट रहेगी, जो कि डायग्राम से काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाएगा, डायग्राम में प्रॉपरली इसको हम लोग करेंगे। short run में क्या होगा, short run में एमपीसी लेस होगी long run एमपीसी से, ठीक है, short run में, बट long run में बराबर हो जाएंगे। Short run consumption function is non proportional और long run, uh, uh, consumption function क्या होगा, proportional होगा। तो ये जो केन्स का व्यूज़ था, जो पजल थी, उसको भी permanent income में जो फ्रीडमैन था उसने सॉल्व करने के लिए ट्राई किया था। उसके बाद बात कर लेते हैं जो रिच पर्सन्स की एपीसी है वो कम होती है एपीसी पुअर पर्सन से इन द long run, और long run में क्या होगा, सबकी एपीसी समान हो जाएगी, एपीसी कांस्टेंट रहेगी। उसके बाद बात कर लेते हैं इस थ्योरी की एजम्पशंस क्या है। तो एजम्पशंस क्या है, कंज्यूमर रेशनल है, मतलब कि वो अपनी permanent income का उसे पता है कि उसकी permanent income कितनी है, उसके अकॉर्डिंग ही वो खर्चा करेगा। और जो कन्वर्जेंस है, कन्वर्जेंस का मतलब जो रिलेशन है permanent income और जो permanent income और ट्रांजिटरी इनकम है उनमें कोई रिलेशन नहीं है, सो इन दोनों का कन्वर्जेंस क्या हो जाएगी, जीरो, ठीक है।
उसके बाद बात कर लेते हैं कन्वर्जेंस सी टी और सी पी में। तो सी टी ट्रांजिटरी कंजम्पशन और परमानेंट कंजम्पशन में जो कन्वर्जेंस है वो भी ज़ीरो के बराबर होगी। उसके बाद डायग्राम में बात कर लेते हैं कि जो long run में ए पी सी और एम पी सी जो कांस्टेंट क्यों होती है, वो बराबर क्यों होती है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग बात कर लेते हैं। अजम्पशन हमारी एक और यहाँ पे कर लेते हैं, कन्वर्जेंस जो है वाई टी सी टी की वो भी ज़ीरो के बराबर होती है। क्यों? क्योंकि जो दोनों में रिलेशन है वो ज़ीरो होता है। ट्रांजिटरी इनकम और ट्रांजिटरी जो कंजम्पशन है उसमें कोई रिलेशन नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ जो परमानेंट कंजम्पशन और permanent income है सिर्फ उसमें ही रिलेशन होता है। तो permanent consumption is function of permanent income. तो C is equal to K Y P, जो कंजम्पशन है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, permanent income के ऊपर। और ए के का मतलब ए पी सी, उसके अकॉर्डिंग कितनी होगी। Permanent income जो बेस है वो टाइम सीरीज डाटा को उसमें लिया गया था। Change in income is greater than consumption, ठीक है, इन short run, क्योंकि ए पी सी ग्रेटर होती है short run में। Consumption less increase in short run, क्या होता है, इनकम इंक्रीज होने पे short run में कंजम्पशन कम इंक्रीज होगी, because in the short run only transitory जो इनकम है वो इंक्रीज करेगी। चलिए डायग्राम से इसको समझ लेते हैं अच्छे से क्या होता है। देखिए यहाँ पे आपको क्या शो किया गया है, डायग्राम को ध्यान से देखते हैं। हाँ, यहाँ पे क्या है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं short run की। तो जो आपके सामने ये वाली कर्व जा रही है सी वन, ये short run consumption function, ठीक है, और इनकम हमारी क्या है Y one, Y one income है, तो सी वन consumption function के अकॉर्डिंग short run में हमारी जो कंजम्पशन है ए पॉइंट पे हो रही है, मतलब इतनी हम लोग कंजम्पशन कर रहे हैं। मान के चलिए short run में क्या होता है कि किसी भी तरह से ट्रांजिटरी इनकम में चेंज हुआ, ट्रांजिटरी मतलब जो permanent income नहीं है, तो शॉर्ट टाइम में थोड़ा बहुत चेंज होगा कि हाँ अप डाउन चलेगा short run में, सिर्फ और सिर्फ short run में, बट हम उसको तब तक नहीं मान सकते permanent income जब तक हमें पूरा यकीन ना हो जाए कि वो हमारी permanent income है, ठीक है। जैसे कि 200 की बात कर लेते हैं, 200 हमारी इनकम थी पास्ट में और 220 हमारी थोड़ी सी इनकम इंक्रीज हो गई, 20 रुपीज़ इंक्रीज हो गई, तो हम लोग 20 को तब तक नहीं मान सकते जब तक हमें ये ना श्योर हो जाए कि वो permanent income का ही हिस्सा है। तो शॉर्ट टाइम में क्या होगा कि हाँ कंजम्पशन थोड़ी इंक्रीज हो जाएगी, जैसे वाई वन से वाई टू इनकम इंक्रीज हुई, कंजम्पशन लेवल इंक्रीज हो जाएगा, C S two, C S two consumption भी इंक्रीज हो गई। अब देखो short run को मिला के ही क्या बनता है, long run, तो ये long run बाद में जाएगा कि जो भी हमारी इनकम थी, इनकम में ट्रांजिटरी चेंज हुआ, ट्रांजिटरी चेंज होने से short run में थोड़ा चेंज आएगा, सो हमारी कंजम्पशन इंक्रीज होगी। तो दोनों को मिलाने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, long run consumption function.
तो long run consumption function के अकॉर्डिंग क्या होगा, जो हमारी कंजम्पशन है वो सिर्फ और सिर्फ permanent income के ऊपर ही डिपेंड करती है। और short run में क्या होगा, जितना इनकम में चेंज आया है उतना कंजम्पशन में चेंज नहीं आएगा, क्योंकि इनकम में चेंज ज़्यादा है, कंजम्पशन में चेंज कम है। इनकम में चेंज ज़्यादा है, कंजम्पशन में जो चेंज है वो कम है। सो दोनों को मिला के क्या बनेगा, long run में permanent consumption function बन जाएगा, जो कि permanent income के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, उसके बाद बात कर लेते हैं क्रिटिसिज्म। इस थ्योरी की क्रिटिसिज्म क्या है। Some relation exist between Y T and C T. देखिए permanent income के अकॉर्डिंग फ्रीडमैन ने क्या बोला कि दोनों में कोई रिलेशन नहीं होता, कोई कन्वर्जेंस नहीं होती, दोनों की कन्वर्जेंस क्या होती है, जीरो होती है। बट हमें भी पता है कि मान के चलिए फॉर एग्जांपल लॉटरी केस की बात कर लेते हैं, अगर एकदम से किसी भी प्रकार से लॉटरी लग जाए या कोई भी ट्रांजिटरी इनकम में चेंज आए तो कंजम्पशन में चेंज आता ही आता है, और ये हम सबको पता है कि चेंज तो आएगा, हमारी इनकम ट्रांजिटरी चेंज होगी तो कंजम्पशन में चेंज आएगा। उसके बाद Farid and Kravis stated that MPC decrease when permanent income increase. Friedman का व्यूज़ था कि दोनों बराबर रहते हैं, एपीसी और एमपीसी बराबर रहते हैं, बट इन दोनों इकोनॉमिक्स का व्यूज़ क्या था कि एमपीसी डिक्रीज करेगी। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू, जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में, नेट के एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन आ चुका है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, permanent income hypothesis assume positive correlation between which of the following. तो हमें पता है कि permanent income और परमानेंट कंजम्पशन में रिलेशन होता है, तो third option is the right. बाकी देखो permanent income ट्रांजिटरी इनकम लिखा हुआ है, ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। फिर permanent income और ट्रांजिटरी में दिया हुआ है, नहीं हो सकता। मतलब कि permanent income और परमानेंट कंजम्पशन में ही रिलेशन होता है according to Friedman. So third option is right. उसके बाद बात कर लेते हैं सेकंड क्वेश्चन की। Duesbury was the opinion that less developed country will have serious and adverse effect on their balance of payment due to. देखो इकोनॉमी के ऊपर कौन से इफेक्ट का रिवर्स इफेक्ट पड़ता है, तो देखो वही बात है ना, सोसाइटी को देख के अपना लेवल हाई कर लेना, इनकम है नहीं, तो मतलब डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट है वो नेगेटिव इफेक्ट डालता है लोगों के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which, which there of the following are characteristic of Friedman. कौन सी करेक्टरिस्टिक है फ्रीडमैन की permanent income hypothesis के अकॉर्डिंग? तो बात कर लेते हैं कौन कौन सी है। The main influence on long run consumption is transitory income. देखिए ये था कि सिर्फ ट्रांजिटरी इनकम का तब भी प्रभाव पड़ेगा जब हमें ये श्योरिटी हो जाए कि वो long run में, अ, हमारी permanent income है, तो ट्रांजिटरी इनकम का सिर्फ और सिर्फ long run consumption के ऊपर प्रभाव पड़ेगा, वो लास्ट में जाके जब हमें श्योरिटी हो जाए। बी पर, बी ऑप्शन में क्या बोल रहा है, the main influence on long run consumption, consumption some from long run average income. Long run की एवरेज इनकम का प्रभाव कोई श्योर नहीं है ये वाला। चलो नेक्स्ट देखते हैं। The long run consumption function will tend to steeper than, हाँ ये बात सही है, long run consumption function steeper होता है ना, थोड़ा आपने किया है ऐसे स्टीपर होता है, short run में ऐसे फ्लैट सा बना होता है, तो ये बिल्कुल सी ऑप्शन सही है हमारा। तो हमें पता चल गया ए ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन भी सही है। ए और सी कहाँ पे दिया हुआ है इसमें, ए और सी लास्ट ऑप्शन में यहाँ पे दिया हुआ है ना। उसके बाद डी की बात कर लेते हैं। The long run consumption function will tend to flatter than, flatter नहीं होता, सो डी ऑप्शन गलत है। उसके बाद consumption will tend to be constant proportion of long run, हाँ ये बात सही है, कांस्टेंट होता है, तो ई ऑप्शन, तो ये हमारा लास्ट वाला जो ऑप्शन है बिल्कुल राइट है। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Evidence suggest that the short run Keynesian consumption function is flatter, ये केंजियन का व्यूज हम कर लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा। short run जो consumption function होता है वो फ्लैटर होता है, स्टीपर नहीं होता, मतलब ये केन्स का व्यूज बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन ट्रू है ये वाला। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, according to Milton Friedman permanent income hypothesis the marginal propensity to consume permanent income is dash where the propensity to consume transitory income is, यहाँ पे क्या आएगा, देखिए जो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है permanent income की वो क्या होती है, वो हाई होती है, और जो where's the propensity to consume transitory income की क्या होती है, लो होती है, तो बी ऑप्शन राइट होगा यहाँ पे, ठीक है। तो जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट है कि जो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है वो हाई होगी, where's the propensity to consume transitory income is low. Sixth question की बात कर लेते हैं। According to permanent income hypothesis consumption depend primarily on, on किसके ऊपर डिपेंड करती है permanent income, तो हमें पता है कि permanent income hypothesis के अकॉर्डिंग कंजम्पशन किसके ऊपर डिपेंड करती है, तो हमें पता है वो permanent income के ऊपर, तो सी ऑप्शन इज राइट, ठीक है। तो ये था आज का lecture, please like the video and next video में मिलते हैं आपसे। Thank you.